नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। तारीख है आज की 17 फरवरी। शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज। तो सबसे पहले बात करते हैं अभ्युदय कोचिंग के बारे में। तो प्रयागराज में जीजीआईसी में ये जो बैच है स्टार्ट हो गई है और इसमें कुल मिला के 60 छात्रों ने पहले दिन क्लास ली है और पहले दिन जो क्लास लिया गया है उसमें प्रयागराज के जिला प्रोबेशन अधिकारी पंकज मिश्रा ने कक्षा संचालन की जिम्मेदारी उठाई है। वहीं दो दिन के भीतर सुबह भी कक्षाओं का संचालन शुरू करा दिया जाएगा। हालांकि अभी पूरी क्षमता से जब क्लास चलेगी तो इसमें अभी थोड़ा वक्त लगेगा। गरीब छात्र छात्राओं के लिए मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना की शुरुआत हो गई है। युवाओं को सुबह ही जानकारी दी गई थी कि शाम को कक्षाओं का संचालन होना है। हालांकि फ्रेंड्स, एक फेसबुक पेज भी बनाया गया है, तो अभ्युदय योजना को प्रचारित और प्रसारित करने के लिए फेसबुक पेज भी तैयार कर लिया गया है। समाज कल्याण अधिकारी प्रवीण कुमार सिंह ने बताया है कि इस फेसबुक पेज पर अभ्युदय योजना के तहत संचालित गतिविधियों को अपलोड किया जाएगा। इस लिंक के जरिए लोग इसकी जानकारी प्राप्त कर सकेंगे, यानी कि ये जो पेज होगा ये सभी के लिए एक गाइड का काम करेगा। तो फिलहाल अभ्युदय कोचिंग की स्टार्टिंग हो गई है और बहुत सारे छो-, छात्र जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, जैसा कि आप तस्वीरों में यहाँ पर देख रहे हैं, और अलग-अलग न्यूज़पेपर में इसकी कवरेज भी की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रदेश सरकार की ओर से प्रतियोगी छात्र छात्राओं के लिए शुरू की गई अभ्युदय योजना का शुभारंभ सोमवार को हो गया है। और ये जो क्लासेज चल रही हैं ये अभी मंडल स्तर पर चल रही हैं, जिला स्तर पर बहुत जल्दी ये जो क्लासेज है वो स्टार्ट होंगी। हालांकि मुझे लगता है कि कम से कम अभी इसमें, अ, 10-15 दिन का समय लग सकता है, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन अभी भी ओपन है, तो अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो Abhyuday dot U P dot N I C dot in पर जाइए, वहाँ पर आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और एक बात और भी है कि ये जो यहाँ पर जो पढ़ाई हो रही है उसकी रिकॉर्डिंग भी होगी, जिससे ऑनलाइन तमाम विद्यार्थी लाभ ले सकेंगे। और जल्द ही दूसरे बैच भी स्टार्ट होंगे, क्योंकि यहाँ पर जिन विद्यार्थियों को पढ़ाया जाना है उनकी लिस्ट फाइनल नहीं हो पाई है। शिक्षकों का पैनल बनाने पर अभी काम चल रहा है, तो इसलिए कोचिंग पूरी क्षमता से चलने में सप्ताह भर का समय लगेगा, ये खबर निकल के आ रही है। और फ्रेंड्स, इसी, इसी के साथ आपको बता दें कि आपकी बहुप्रतीक्षित जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कल 18 फरवरी को आ रहा है, तो इसके बारे में भी हम करेंगे बात थोड़ा डिटेल में। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपकी प्रदेश के कुल तीन हज़ार उनचास अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर हाई स्कूल के लिए शिक्षक भर्ती का विज्ञापन गुरुवार को जारी होगा। प्रधानाध्यापक के लिए कुल पद हैं 390 और सहायक अध्यापक के लिए 1504। तो कुल मिला के अठारह सौ चौरानवे पदों पर ये जो भर्ती परीक्षा होनी है, दोनों ही परीक्षाएं अलग-अलग होंगी। ढाई घंटे की परीक्षा में 150 सवाल पूछे जाएंगे। आप लोग जानना चाहते हैं कि इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, तो नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है। और इसका जो विस्तृत विज्ञापन है वो कल आएगा, उसके बाद आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी।
प्रदेश सरकार ने 4 दिसंबर 2019 को उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त बेसिक स्कूल के सातवें संशोधन को मंजूरी दी थी। एक साल बाद अधियाचन भेजा गया। परीक्षा में बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे। इम्तहान जो होगा वो ओएमआर पर होगा। दोनों पदों के लिए शिक्षक उच्च प्राप्त यानी कि उच्च स्तर की जो परीक्षा होगी टीईटी के लेवल की, उसी प्रकार से परीक्षा करवाई जाएगी। प्रधानाध्यापक पद के लिए पाँच वर्ष सहायक अध्यापक के रूप में अध्यापन अनुभव अनिवार्य है और परीक्षा में प्रबंधन से संबंधित पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। ये बात हो रही है प्रिंसिपल के लिए। और हालांकि अगर आप सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं तो आपके लिए जो पचास प्रश्न होंगे वो स्टैटिक जीके, जीएस और Current Affairs के होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको फिर से बता दूं कि Current Affairs और स्टैटिक जीके की जो क्लास है वो आपको सुबह पाँच बजे ही दी जाती है और आज की क्लास हो चुकी है। अगर आपने अभी तक वॉच नहीं किया है तो अभी वॉच कर लें, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। तो उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त बेसिक स्कूल अध्यापक भर्ती व सेवा नियमावली 1978 सातवां संशोधन के अनुसार मेरिट तैयार की जाएगी। और शासन ने पिछले दिनों आवेदन लेने की समय सारणी घोषित की थी। तो ये चीज़ें हैं, यानी कि 22 फरवरी से इसमें आवेदन हो रहा है और एग्जाम डेट कब है? एग्जाम डेट है 11 अप्रैल, याद रखिएगा। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा में कुल आ, मिला के देखा जाए तो पंद्रह विषयों का परिणाम जारी हो गया है, लेकिन जो ओवर एज हो गए हैं अभी उनका जो मामला है वो कोर्ट में है और ऐसे अभ्यर्थियों की जो संख्या है वो दो सौ पैंतालीस है। फिलहाल फ्रेंड्स, एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2016 में निकली थी। तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने मेरिट के आधार पर तिरानवे सौ नौ हज़ार तीन सौ पदों की भर्ती निकाली थी। अभ्यर्थियों से आवेदन भी लिए गए थे, लेकिन 2017 में सूबे की सत्ता बदल गई थी। सीएम आदित्यनाथ ने पदों की संख्या बढ़ाकर दस हज़ार सात सौ अड़सठ कर दी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को लिखित परीक्षा के आधार पर भर्ती का जिम्मा सौंपा और तब तक ऐसे अभ्यर्थी जो ये 2016 वाली भर्ती में जिनकी उम्र सीमा थी वो इसमें आते आते उनकी उम्र सीमा एक्सीड हो गई थी। हालांकि उन्होंने परीक्षा दी है और फिर भी चयनित होने के बावजूद भी उन्हें अभी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। प्रदेश को नए पीसीएस अफसरों की सौगात जल्दी मिलने वाली है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 का अंतिम परिणाम तैयार कर लिया है। जरूरी कार्रवाई करके परिणाम 20 फरवरी तक जारी होने की उम्मीद है। इसके मद्देनजर आयोग अपने कार्यों को तेजी से निस्तारित करा रहा है। इसके साथ ही पीसीएस 2020 मुख्य परीक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन भी जारी है। परिणाम भी फरवरी महीने के अंत तक जारी किए जा सकते हैं। कुल मिलाकर चार सौ चौहत्तर पद है 2019 पीसीएस में। इसमें तीन सौ अट्ठासी पदों के लिए 28 जनवरी को यानी कि 28 जनवरी से 4 फरवरी तक इंटरव्यू करवाया गया था।
और साक्षात्कार के लिए कुल 811 अभ्यर्थी चयनित हुए थे। तो ये जानकारी है यूपीपीसीएस से रिलेटेड। और यूपीपीसीएस 2021 की जो प्रारंभिक परीक्षा है वो 13 जून को होनी है, उसके लिए भी Current Affairs और स्टडी जीके इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो उसकी भी क्लास लगातार लगाई जा रही है, तो आप लोग देखते रहिए। और इसी के साथ आपको बता दें कि अगर आप इग्नू में आवेदन करना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक छोटी सी खबर है कि इग्नू ने यहाँ पर प्रवेश की तिथि बढ़ा दी है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के इलाहाबाद डिग्री कॉलेज यानी कि एडीसी ने स्नातक द्वितीय, तृतीय और परास्नातक अंतिम वर्ष तथा एमबीए अगले सेमेस्टर में पुनर्नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ाकर 28 फरवरी कर दी है। तो ये एक छोटी सी सूचना है फ्रेंड्स। और इसके साथ आपको एक जानकारी और भी दे दें कि देखिए, एक तो होते हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, फिर आते हैं आपके जो एडेड डिग्री कॉलेज होते हैं, ठीक है, वित्त पोषित। एक होता है अल्पसंख्यक डिग्री कॉलेज। तो अल्पसंख्यक डिग्री कॉलेजों में अभी भी जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती है वो अटकी हुई है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। हालांकि जो अशासकीय वित्त पोषित महाविद्यालय हैं उसमें 2003 पदों का जो विज्ञापन है बहुत जल्दी जारी किया जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो अल्पसंख्यक कॉलेज हैं उसमें अभी कुछ ऐसी वजह है। तो वजह क्या है कि प्रदेश में अल्पसंख्यक अशासकीय महाविद्यालयों और अल्पसंख्यक माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती अटकी हुई है। देखिए, यहाँ पर मैं बात करूँ तो जो माइनॉरिटी डिग्री कॉलेज हैं उसके बारे में बात हो रही है। तो कुछ कॉलेजों में शासन ने विशेष अनुमति लेकर अपने यहाँ भर्तियाँ की हैं, लेकिन ज़्यादातर कॉलेजों में भर्तियाँ नहीं हुई हैं। अब नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन के बाद अल्पसंख्यक अशासकीय महाविद्यालयों एवं जो ऐसे डिग्री कॉलेज हैं उसमें भर्ती की प्रक्रिया स्टार्ट शुरू हो सकती है। तो कुल मिला के इक्कीस हैं अल्पसंख्यक अशासकीय महाविद्यालय। तो इस प्रकार से ये एक न्यूज़ है कि जो माइनॉरिटी डिग्री कॉलेज और इस प्रकार के कॉलेज हैं उसमें जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होनी है वो अभी रुकी हुई है। तो देखते हैं कि इस पर भर्ती कब स्टार्ट होती है। फिलहाल एडेड डिग्री कॉलेजों में जो कुल मिला के 2003 पद हैं उसके लिए विज्ञापन संख्या 50 को स्वीकृति मिल चुकी है और बहुत जल्द ही आपको जो है विज्ञापन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बता दें कि जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होती है उसमें भी आपको जो है Current Affairs लगभग 30 प्रश्न हल करने होते हैं। बाकी के जो 70 प्रश्न होते हैं, अभी तक यही पैटर्न था कि 70 प्रश्न पूछे जाते थे आपकी विषय से और 30 प्रश्न होते थे स्टडी जीके और Current Affairs से। तो इस प्रकार से आपको अपनी तैयारी करनी है। तो ये है आज की सारी updates. Thank you so much for watching the video. याद रखिएगा कि रोज सुबह 5 बजे आपके लिए study GK plus current affair revision और Current Affairs डेली की क्लास लगाई जाती है एक साथ ही। वो क्लास आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है फॉर एवरी एग्जाम और साथ ही साथ 11 अप्रैल को होने वाली शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए भी। तो शामिल होइए और अपनी सफलता का मार्ग प्रशस्त करिए। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।